पर नहीं रहा गया है, विहार की लाइन अडर रहा है वह बहुत ही बंतर इस्थिती में पहुँच गई है और बहुत जल्द ही सारे मंदल के बेवुजे उसमें जराएगी है दिए जो उन्होंने कुछ कहा है, उनके पास सारा साक्ष है और जो रिंटूशिंग की हत्या हुई है, उसमें सही है कि मंदल के सदश्यों का हाथ है उसमें, उनके परिवार का भी हाथ है, मंदल की इशारे पर हत्या हुई है, इसमें कहीं दो राए नहीं है और सरकार उन पर क पत्याय हुई है और मंत्री को ही बचाया गया है और विधाय को ही बचाया गया है यह सुसासन की सरकार के वर ड्होल पिटने का काम करती है यह विहार के लोगों के असमत के साथ खिलवार कर रही है जान के साथ खिलवार कर रही है इसलिए वैसे लोगों पर करवाई होना चाह सबसे बड़ी चीज है जिन लोगों की बात आप कर रहे हैं आज शाषन है इंडिये का और खासकर आरेसिस के लोगों का सासन है जो देश के आजादी के लड़ाई में अंग्रेजों के दलाली का काम करते थे और ये वो लोग है जो नाथू राम गोड़से के परिवार हैं जिन्होंने महत्मा गांधी की हत्या की थी तो अयर साहब ने जो कुछ कहा है वो गलत नहीं कहा है ये मुशलमान करकर इस देश को बाटना चाहता है इस देश पर सासन करना चाहता है प्रियंका काही ने एलान किया है कि यूपी विदासवाद चुनाम में सभी स्टूटों पर कॉंग्रेस अकेले चुनाम लड़ेगा ये उनके पार्टी का अंदुरली मामला है उस पर हम क्या क करा सकते हैं उनको नर्ने लेना है 1901 तक की जंग और 1999 के कर विदमें हारने वाले पाकिस्तां को आतंग बात परूना वोगा यह पात रक्ष्य मंतरी राजनासी ने कहई उन्होंen यह भी बताया कि गोसना की है कि पौकिस्तान ने गोसना किया है कि वे अब आतंकवाद को पनाह नहीं देगे सवाल है कि जो आतंकवाद को पनाह देने वाले लोग हैं अरोज पानी पीक पीकर पकिस्तान को गाली देते रहे हैं उस देश का भारत का प्रधान मंत्री बिर्यानी खाने के लिए पकिस्तान जाने का काम करते हैं और केवल हिंदू मुशलमान का नार देकर हिंदूस्तान पाकिस्तान करके और डेश को रसातल मिल लिते जा रहे हैं इसलिए आतंकवाद से जो लोग भी नाता रखता है हर देश के लोगों को आतंकवाद से परहेज करना चाहिए उस पर करवाई करने चाहिए यूपी के सिये में अग्याजीत नंत ने रविवार को दवा किया है कि मौरे समराज इतियास थापना करने वाले चंडिकुप्त मौरे ने मेसिडोनिया के सिकंदर को हराया था और फिर मी इतियास खारों ने उन्हें उमहार नहीं बताया फरजी हिस्ति फैक्ट्री थी उसमें बहुत से इतिहास हैं जिनका नाम लेना नहीं चाहते हैं जो लोग अंग्रेजों का दलाली करते थे वो अइतिहास में उनका नाम आज भी है और वो कहे जाते हैं कि हिंदुस्तान के बहुत बड़े लड़ाकू आदमी थे जो अंग्रेजों के दलाल थे उनको इतिहास कारों ने बना दिया इसलिए उस पर समिछा होनी चाहिए जो लोग इस देश के लिए और इस देश के भारत के लिए काम किया है उसका इतिहास में नाम होना चाहिए